नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे होंगे तो हिंदी पाठों की श्रृंखला में सीबीएसई बोर्ड की जो क्लास एलेवेंथ की हिंदी है, आज हम उसको लेकर के चलेंगे, जो कि पहला चैप्टर है उसका ईदगाह, जो कि ऐच्छिक हिंदी है, अंतरा गद्य खंड से जो कि संकलित है। और इसके जो पाठों के जो महत्वपूर्ण नोट्स हैं उन्हें हम जानेंगे, जो कि विभिन्न गवर्नमेंट एग्जाम्स जो कि हिंदी विषय को लेकर के होते हैं तो उनके लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होती है। यह जो NCERT की किताबें हैं, इन्हीं में से जो क्वेश्चन हैं वे सभी बनते हैं। तो आइए चलते हैं। ईदगाह ईदगाह नामक एक कहानी है, अर्थात ईदगाह की जो विधा है वह एक कहानी है, जिसके कहानीकार या लेखक कह सकते हैं, इसको लिखने वाले, रचित करने वाले प्रेमचंद जी हैं। तो प्रेमचंद जी के बारे में कुछ जानते हैं शॉर्ट में कि उनका जन्म सन 1880 ईस्वी में वाराणसी ज़िले के लमही ग्राम में हुआ था। 1880 ईस्वी में वाराणसी वाराणसी कहाँ पड़ता है? यूपी में। तो यूपी का एक छोटा सा गांव था लमही, उसमें हुआ था। उनका मूल नाम अर्थात उनको धनपत राय कहा जाता था, लेकिन बाद में उनका नाम प्रेमचंद के नाम से जाना गया। तो उनकी प्रारंभिक शिक्षा वाराणसी में ही हुई। असहयोग आंदोलन में भाग लेने के लिए सरकारी नौकरी से त्याग पत्र दे दिया उन्होंने। अर्थात तो उस समय जब आंदोलन, असहयोग आंदोलन गांधी जी द्वारा चलाया गया था, तो उस आंदोलन में भाग लेने के लिए इन्होंने अपनी सरकारी नौकरी से ही त्याग पत्र दे दिया था। तो उर्दू में ये नवाब राय नाम से लेखन कार्य किया करते थे। जब उर्दू में कुछ लिखा करते थे ये, तो अपने नाम था उनका एक नवाब राय, उसी के नाम को लेकर के ये रचनाएं उर्दू में लिखा करते थे। तो सन 1915 में पहली कहानी सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई उनकी। सबसे पहली कहानी 1915 ईस्वी में किस पत्रिका में? सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई। और उनकी मृत्यु सन 1936 ईस्वी में हुई। 1880 ईस्वी में जन्म और मृत्यु 1936 ईस्वी में। उनका मूल नाम धनपत राय, जन्म वाराणसी जिले के लमही ग्राम में, वाराणसी में ही शिक्षा हुई। असहयोग आंदोलन में भाग लेने के कारण नौकरी से त्याग पत्र दिया और उर्दू में लेखन कार्य किया करते थे। यह क्वेश्चन बनता है, तो किस नाम से किया करते थे? नवाब राय नाम से। 1915 ईस्वी में उनकी उसने जो पहली कहानी थी वह किस पत्रिका में छपी? सरस्वती पत्रिका में। उनकी मृत्यु 1936 में। आइए चलते हैं उनकी मुख्य रचनाओं के बारे में जानेंगे। कहानी संग्रह मानसरोवर आठ भाग, अर्थात मानसरोवर में ही उनके आठ भाग हैं। अर्थात एक पूरा कहानी का एक मान के चलो पिटारा बना दिया उन्होंने मानसरोवर नाम से।
गुप्तधन, उसमें दो भाग हैं। ये उनके कहानी संग्रह थे, मानसरोवर और गुप्तधन। उपन्यास क्या लिखे उन्होंने? निर्मला, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन, गोदान, जो कि उनके महत्वपूर्ण उपन्यास हुआ करते हैं। नाटक नाटक लिखे उन्होंने करबला, संग्राम और प्रेम की वेदी। उनका निबंध संग्रह विविध प्रसंग थे, उनमें तीन खंडों में, विविध प्रसंग नाम से तीन खंडों में बांटा उन्हें। विविध प्रसंग कुछ विचार। संपादन कार्य, उन्होंने जो संपादन कार्य किया, माधुरी, हंस, मर्यादा और जागरण नामक पत्रिकाओं में उन्होंने अपना संपादन कार्य दिया था। किन्होंने? प्रेमचंद जी ने। माधुरी, हंस, मर्यादा और जागरण। साहित्यिक विशेषताओं के बारे में जानते हैं कि प्रेमचंद ने अपनी रचनाओं में जनसाधारण की वेदना तथा सामाजिक कुरीतियों का मार्मिक चित्रण किया है। उनकी कहानियाँ भारत की संस्कृति एवं ग्रामीण जीवन के विविध रंगों से सराबोर हैं, कह सकते हैं। अर्थात मार्मिक चित्रण मतलब अंदर तक की पहुँच, जैसे सामाजिक कुरीतियाँ हैं उनको उन्होंने अपने उपन्यासों के माध्यम से जनता को बताना चाहा। और उनकी जो कहानियाँ हैं भारत की संस्कृति और ख़ास करके ग्रामीण जीवन के जो अनेक रंग हैं या विविध रंग हैं उनसे हमें अवगत कराती हैं या रूबरू कराती हैं। आइए उनकी भाषा शैली, उर्दू में उनकी भाषा शैली क्या थी या उनके जो लेख थे उनकी भाषा शैली क्या थी? तो इनकी भाषा सजीव मुहावरेदार थी तथा बोलचाल के निकट थी, अर्थात कॉमन सामान्य भाषा में जो बोला जाता था वो उसी के निकट थी, अर्थात तत्सम तथा उर्दू शब्दों का ये सुंदर प्रयोग कर लेते थे। उनकी शैली क्या थी? तो शैली थी भावपूर्ण। उनकी जो रचनाएं होती थी उनमें भाव का पूर्ण रूप से समावेश था, भावनाओं का। वर्णात्मक, उन्होंने अपने निबंध जो लिखे वर्णात्मक शैली में लिखे और संवादात्मक अर्थात वार्तालाप के माध्यम से हम उन्हें समझ सकते थे। आइए चलते हैं प्रेमचंद कहानी पाठ परिचय कि प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी ईदगाह भावनात्मक तथा बाल मनोविज्ञान पर आधारित है। भावना प्लस बचपन के जो बाल मनोविज्ञान है उस पर आधारित कहानी है यह। कौन सी? ईदगाह कहानी, जो कि प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है, रचित है। कहानी का मुख्य पात्र हामिद है, जो अपनी दादी अमीना के साथ रहता है। हामिद के चरित्र के माध्यम से अभावग्रस्त जीवन के कारण बच्चे का समय से पहले समझदार होना और इच्छाओं का दमन करना, क्योंकि जो हामिद बच्चा था वह अपनी इच्छाओं का दमन कर देता था। किस प्रकार से, किस प्रकार बच्चा हामिद परिस्थितियों से समझौता करना सीख जाता है, यह इस पाठ के माध्यम से बताना चाहा है। आइए कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डालते हैं जो कि ईदगाह पाठ के हैं।
तो ईद के अवसर पर गांव में ईदगाह जाने की तैयारी हो रही है। सभी लोग कामकाज निपटाकर ईद के मेले में जाने की जल्दी में हैं। बच्चे सबसे ज़्यादा खुश होते हैं उस समय मेले के लिए। तो उन्हें गृहस्थी की चिंताओं से कोई मतलब नहीं है। उन्हें तो यह भी मालूम नहीं कि उनके अब्बाजान ईद के लिए पैसों का इंतजाम करने चौधरी कायम अली के घर दौड़े जा रहे हैं और यदि चौधरी पैसे उधार देने से मना कर दे तो वे ईद का त्यौहार नहीं मना पाएंगे। उनका यह ईद की खुशी का अवसर मुहर्रम जैसे मातम में बदल जाएगा। बच्चों को तो बस ईदगाह जाने की जल्दी होती है। अर्थात जैसे ही मुसलमानों में एक ईद आती है तो उस ईदगाह की ही बात की गई है, जहाँ पर एक हामिद नाम का बच्चा था और वह कैसे समझदार हो जाता है या अपने घर की परिस्थितियों को समझ करके वह क्या करता है, इस पाठ के माध्यम से जानेंगे कि हामिद चार पाँच साल का दुबला पतला लड़का है। वह अपनी दादी अमीना के साथ रहता है। उसके माता पिता गत वर्ष गुजर चुके हैं, परंतु उसे बताया गया कि उसके अब्बा जान रुपए कमाने गए हैं और उसकी अम्मी जान अल्लाह मियाँ के घर उसके लिए अच्छी अच्छी चीज़ें लाने गई हैं। इसलिए हामिद आशावान है और प्रसन्न है। अमीना स्वयं सेवइयाँ सेवइयाँ होती हैं खाने वाली, जिनको कि खास करके मुसलमान लोग खाया करते हैं। तो अमीना स्वयं सेवइयों के इंतजाम के लिए घर पर रहकर हामिद को तीन पैसे देकर मेले में भेज देती है। अर्थात गांव के जब सभी बच्चे जा रहे होते हैं तो वह भी उन बच्चों के साथ हामिद को भी भेज देती है। कितने पैसे देकर? तीन पैसे देकर। हामिद के साथ हामिद के साथ उसके दोस्त मोहसिन, महज, महमूद, नूरे और सम्मी भी हैं, जो कि हामिद के दोस्त हैं। गांव से बच्चे मेले की ओर चले, हामिद भी साथ था। रास्ते में बड़ी बड़ी इमारतें, फलदार वृक्ष आए। बच्चे कल्पनाशील होने के नाते तरह तरह की कल्पनाएं तथा उन चीज़ों पर टीका टिप्पणी करते आगे बढ़ते जा रहे थे। तो रास्ते में पुलिस लाइन आने पर एक ने कहा कि यहाँ सिपाही कवायद करते हैं। मोहसिन का कहना था कि यही पुलिस वाले चोरी भी करवाते हैं। हामिद सुनकर आश्चर्य होता। अर्थात हामिद को उन सभी बातों की जो मेले में चल रही थी उनकी बातें, उनको सुनकर के आश्चर्य होता है। इस प्रकार बालकों में पुलिस के प्रति अलग अलग विचारधारा थी। ईदगाह में नमाज का नज़ारा अलग ही था। नमाज के समय लाखों सिर एक साथ सजदे में झुकते हैं, अर्थात एक साथ जब नमाज पढ़ते हैं तो एक साथ सिर झुकते हैं तथा एक साथ उठते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि उनके मन में अपार श्रद्धा का भाव होता है। उनके भीतर की भाईचारे की भावना उनको आपस में जोड़े रखते हैं या जोड़े रखती है। धर्म आपस में लोगों को जोड़ता है, तोड़ता नहीं। धर्म के नाम पर तोड़ने वाले धर्म के रहस्य को समझते ही नहीं और कोई भी धर्म मनुष्य मनुष्य के बीच भेद नहीं करता। तो ईदगाह में नमाज के पश्चात हामिद के दोस्त चरखियों पर झूलते हैं, परंतु हामिद दूर खड़ा रहता है क्योंकि उसी के पास तीन ही रुपये थे और उनसे वह क्या ले उसको समझ नहीं आ रहा था। तो खिलौनों की दुकान से महमूद सिपाही लेता है, नूरे जो है वकील लेता है, मोहसिन बिस्ती तथा सम्मी धोबिन खरीदता है। हामिद खिलौनों की निंदा करता है परंतु उसके साथ ही ललचाई निगाहों से उन्हें देखता भी है कि सभी मित्र मिठाइयाँ खरीदते हैं और हामिद को चिढ़ा चिढ़ा कर खाते हैं खाते हैं। तो मेले के अंत में लोहे की दुकान पर चिमटा देखकर हामिद को अपनी दादी का ख्याल आता है। जैसे ही उसको वह चिमटा दिखता है तो अपनी दादी का ख्याल आता है कि दुकानदार से मूल भाव करके वह चिमटा खरीद लेता है। उसको क्या ख्याल आता है? क्योंकि जब वह उसकी दादी जो थी उसके घर पर चिमटा नहीं था और जब वह रोटी सेकती थी चूल्हे पर तो उसके हाथ जल जाते थे, तब उसको ख्याल आता है चिमटे का। तो हामिद के तर्कों के कारण उसके सभी दोस्त उसके चिमटे से प्रभावित हो जाते हैं और घर में पहुंचकर दोस्तों के खिलौने किसी न किसी प्रकार टूट जाते हैं। तो हामिद के घर पहुँचते ही दादी अमीना उसे गोद में उठाकर प्यार करने लगी, पर अचानक हाथ में चिमटा देखकर वह चौंक गई। पूछने पर हामिद बताता है कि उसने मेले में तीन पैसे का चिमटा खरीद लिया। दादी उसकी नासमझी पर क्रोधित हुए पूछती है कि मेले, पूरे मेले में उसे और कोई चीज़ खरीदने के लिए नहीं मिली। हामिद अपराधी भाव से कहता है कि दादी की उंगलियाँ तवे से जल जाती थीं, इसलिए उसने चिमटा खरीदा। यह सुनकर बुढ़िया का क्रोध तुरंत स्नेह में बदल जाता है। तो उस बालक हामिद की समझ को इस पाठ के माध्यम से बताया गया है। तो दादी अमीना हामिद के त्याग, उसका स्नेह, उसका विवेक देखकर हैरान रह गई। अर्थात कि इतना छोटा सा बालक और इतना उसमें स्नेह या विवेक कैसे पैदा हुआ। तो सुबह से भूखा बच्चा है जो कि उसने तीन पैसे थे उसके पास और उसने कुछ भी नहीं खाया था। दूसरों को मिठाई खाते देखकर उसने कैसे इसने अपने मन को मनाया होगा। मेले में भी इसे अपनी बूढ़ी दादी की याद बनी रही। यह सब सोचकर अमीना का मन गदगद हो गया। दादी अमीना एक बालिका के समान रोने लगी। वह दामन फैलाकर हामिद को दुआएँ देती जा रही थी तथा आंसुओं की बड़ी बड़ी बूंदें गिराती जा रही थी। परंतु हामिद इस रहस्य को समझने के लिए बहुत छोटा था कि दादी उसके त्याग का अनुभव कर भाव विभोर हो गई। हामिद यही नहीं समझ पा रहा था कि वह तो दादी के लिए चिमटा लाया है तो फिर दादी रो क्यों रही है। तो इस पाठ के माध्यम से क्या समझ में आता है आपको, और हामिद को क्या ऐसा करना चाहिए था? क्या आप भी उस हामिद की जगह होते तो ऐसा ही करते? तो इन सभी पाठों, इस पाठ के माध्यम से प्रेमचंद जी ने उस बालक के माध्यम से क्या है कि अपने बचपन में एक बचपन की या बाल मनोविज्ञान का वर्णन करते हुए एक समझदारी का प्रतीक इस पाठ के माध्यम से सन लोगों को या जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको संदेश दिया है कि हमें व्यर्थ ही किसी भी चीज़ को या या किसी भी चीज़ के ऊपर फालतू पैसा खर्च नहीं करना चाहिए। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सो गाइस धन्यवाद। तो नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड लाइक करें। धन्यवाद।